अब सबको मेरा नमस्ते अभी आपने देखा जो जंग फूड होता है जंग फूड जो बोलते हैं कि यो जो हमारे सहत को असर करता है वो आपने उसके टुटॉरल देखे अभी मैं ये टू सेशन है उसमें मैं आपको बताने वाली हो तीन टुटॉरल है इंसलिन जो हॉर्मोन है जो अपने पैंक्रिया से उत्पन होता है उसके क्या फाइदे है उसका अगर ज्यादा मात्रा में वो इंसलिन बढ़ा और कभी वो ज्यादा मात्र में इंसुलिन बढ़ता है, जब हम लोग बहुत स्टार्च वाला खाना खाते हैं, आलू है, चावल है, बहुत सारा गेहूं, तो वो जब हम लोग ज्यादा खाते हैं, शक्कर है, तो उससे वो इंसुलिन की मात्र बढ़ती है, और जब हम इंसुल बोलता है कि यह जो शुगर की मात्रा बड़ी है हमारे कुन में वो खूर्द के लिए हमारे बाड़ी के लिए अच्छी नहीं थो तुरंथी मास पेशिया उनको बोलता है कि चलो एक लूकोस और जो चुगर है वो पेशी में डालो कभी कभी क्या होता है कि जब बहूत मात्रा में रिफाइन स्टार्च लेते है या रिफाइन शुगर एज गूड है है तो उसमें क्या होगा प्रॉब्लम की जो पेशिया होती है उसमें पूरी पेशिया वो शक्कर से भर जाती है और जब भर जाती है तो insulin की मातरा धीरे धीरे बढ़ती है क्योंकि जो normal insulin जो काम करा था भी वो insulin काम नहीं कर रहा है और insulin की मातरा बढ़ रही है इसको हम लोग insulin resistant बोलते हैं तो यह insulin resistant को आपको definitely कुछ भी करके आपको रोकना है क्योंकि जैसे वो इंसुलिन की मातरा बढ़ेगी, इंसुलिन रजिस्टन बढ़ेगा, तो ब्लड प्रेशर, डियाबिटीज, हार्ट प्रब्लम, रदैका प्रब्लम, बहुत सारे प्रब्लम्स, जो है, कौन से कौन से प्रब्लम्स जो मैं आपको टुटॉल में दिखाऊंग वो आपको ध्यान में रखना है, तो यह तो हो गया आपका इंसुलिन रजिस्टन का टुटॉरल, दूसरा एक टुटॉरल जो है, वो है, जो इनसुलिन जबी पढ़ता है हमारे बॉडी में, तो इसके क्या-क्या असर हो सकते हैं, क्या-क्या उसके नुक्षान होते रहें, तो यह तीन टुटॉरल है, वो अडल्ट नुट्रिशन के लिए भी इंपोर्टन है, और बचों के लिए भी इंपोर्टन है, क्योंकि आज कल हम देख रहे हैं कि हमारा CNNS रिपोर्ट आया हुआ है, जो Ministry of Health से बहुत सारे बचों का blood test किया हुआ है, तो उसमें हमें पता चल है, और लगभग 34 तका बच्चे हैं, जोसमें triglyceride करके चर्वी है, अच्छी काली चर्वी नहीं है, वो खून में उसकी मातरा ज्यादा है, उसका मतलब यह है कि वो बच्चों की कलेजी में ज्यादा triglyceride level है, उसमें ज्यादा वसा है, वो वसा कलेजी में होना बहुत कतर नाख है, तो इसलिए हम लोगों ने यह 4-5 टुटारल आपके लिए बनाए है, क्योंकि हम लोगों बच्चों को ऐसा खाना देना है, जिससे वो इंसलिन की मातरा ज्यादा ना बढ़े, तो जैसे क्या खाना है, उसके बारे में तो मैंने आपको बताया, बहुत सारे पोशक से आपने देखा ही हुआ है, सबसे ज़्यादा प्रोटीन हमारे बोडी के लिए बहुत ही इंपोर्टन्ट है, दुछरा वसा कौन सा वसा खाना चाहिए, अच्छा वाला वसा खाना चाहिए, और कार्भोहर्डिट कीतना होना चाहिए खाने में, वो भी हम लोगों ने यह माति में बताए कि ज़्यादा कार्भोहर्ड खाने से क्या असर हो सकता है, ठीक है, धन्यवाद, इंसुलिन के महत्व पर बने, स्पोकन टुटॉरियल में आपका स्वागत है, इस टुटॉरियल में हम सीखेंगे, अगनाशे से इंसुलिन का स्रावित होना, शरीर में इंसुलिन की भूमिका, इंसुलिन एक जरूरी हार्मोन है, हार्मोन सीधे खून में स्रावित होते हैं, उन्हें अलग-अलग उतकों और अंगों में ले जाया जाता है, जहां वे अपना काम करते हैं, इंसुलिन अगनाशे द्वारा स्रावित होता है अगनाशे पेट के पीछे स्थित एक अंग है अगनाशे ग्रंथियों से बना होता है जो अलग-अलग एंजाइमों और हार्मोन को स्रावित करता है अब हम इंसुलिन के स्राव और इस पर असर करने वाले कारकों पर ध्यान द सबसे जरूरी कारक खून में ग्लूकोस का स्तर है याद रखें कि खाना खाने पर ग्लूकोस का स्तर बढ़ता है आंथ में खाना मौजूद होने पर आंथ के अलग-अलग हार्मोन स्रावित होते हैं यह इंसुलीन के स्राव पर भी असर करता है खाने में तीन मुख्य मैक्रो न्यूट्रियंट्स होते हैं कार्बोहाइडरेट, प्रोटीन और फैट अलग-अलग खादिपदार्थों के लिए इंसुलीन की प्रतिक्रिया अलग होती है कार्बोहाइडरेट वाले खाने खून में ग्लूकोस के स्तर को तेजी से बढ़ाते हैं नतीजन बड़ी मात्रा में इंसुलीन स्रावित होता है कार्बोहाइडरेट से भरपूर खादिपदार्थों के उदाहरण हैं ब्रेड, चपाती, आलू और फल, मिठाईया, अनाज और यहां तक की सबजियां भी कुछ अन्य उदाहरण हैं चीनी, गुड और शहद भी उदाहरण में शामिल हैं ब्रोटीन से भरपूर खानुं के लिए इंसुलीन की प्रतीक्रिया थोड़ी कम मात्रा में स्रावित होती है ब्रोटीन वाले खाने के उदाहरण हैं अन्डे, मास, मचली इंसुलीन के स्राव को उत्तेजित करने के लिए फैट का सबसे कम असर होता है फैट वाली चीजों में घी, तेल, मक्षन, आदी शामिल हैं इंसुलिन दो चर्णों में निकलता है यह या तो आधारिय दर में होता है या चरम दर में होता है इंसुलिन खाना न खाने पर भी कम मात्रा में लगातार निकलता रहता है यह आधारिय दर है खाना खाय जाने पर इंसुलिन जादा मात्रा में निकलता है इसे चरम दर्गे नाम से जाना जाता है इंसुलिन के स्राव के बारे में जानने के बाद आईए शरीर में इसके काम को समझते हैं इंसुलिन कोशिकाओं में ग्लूकोस के सोखने को बढ़ावा देता है यह इंसुलिन की सबसे प्रसिद भूमिका है कोशिकाओं को खोलने के लिए इंसुलिन एक चाबी की तरह काम करता है फिर कोशिकाओं खून में से ग्लूकोज ले लेती हैं कोशिकाएं इस glucose को मुख्य रूप से उर्जा पैदा करने के लिए इस्तिमाल करती हैं जब हम खाना खाते हैं तब हम त्रिप्ट अवस्था में होते हैं उर्जा प्रदान करने के लिए शरीर glucose का इस्तिमाल इंधन के रूप में करता है देखते हैं क्या होता है यदि हम अतिरिक्ट ग्लुकोस का सेवन करते हैं कलेजे में अतिरिक्ट ग्लुकोस, ग्लाइकोजन और ट्राइगलिसराइड्स में बदल जाता है ग्लाइकोजन ग्लुकोस का गाढ़ा रूप है यह कलेजे और मासपेशियों में जमा हो जाता है ट्राइगलिसराइज हमारे शरीर में फैट के रूप में जमा होते हैं जमा किये हुए फैट का इस्तेमाल बाद में किया जा सकता है जब हम खाना नहीं खाते हैं खाना ना खाना अत्रिप्त अवस्था है इस अवस्था में ग्लूकोज की ताजा आपूर्टी उपलब्ध नहीं होती है यह तब होता है जब शरीर उर्जा की आपूर्टी के लिए इंधन के रूप में ग्लाइकोजन और फैट का इस्तेमाल करता है शरीर ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में बदलता है यह हमारे दिमाग के लिए जरूरी है जिसको इंधन के रूप में ग्लूकोज की जरूरत होती है बाकी के गैर, कार्बोहाइडरेट, स्रोत भी ग्लूकोज में बदल जाते हैं उदाहरन के लिए अमाइनो एसिड, लैक्टेट, ग्लिसरॉल यह परिवर्तन खास तोर पर कलेजे और गुर्दे में होता है पर इस परिवर्तन में इंसुलिन बाधा डालता है इंसुलिन के अलग-अलग कामों में सबसे जरूरी उर्जा संभालना है त्रिप्त अवस्था में इंसुलिन उर्जा के भंडार को बढ़ावा देता है यह जादा ग्लुकोस को फैट में बदलने को बढ़ावा देकर ऐसा करता है फैट का तूटना और परिवर्तन रुक जाता है इस प्रकार इंसुलिन शरीर में फैट को कम होने से बचाता है। इस तरह एक व्यक्ति शरीर में जमा हुए फैट को इस्तेमाल या पिगला नहीं पाता है। अत्रिप्तावस्था में इंसुलिन की कमी फैट के इस्तेमाल को बढ़ावा देती है। जमा की हुई फैट उर्जा प्रदान करने के लिए तोड़ी जाती है एक और हर्मोन है जो इंसुलिन को खून में शुगर के स्तर को बनाए रखने में मदद करता है यह अगनाशे द्वारा स्रावित ग्लूकागॉन हर्मोन है देखते हैं कि कैसे ग्लूकागॉन के साथ इंसुलिन खून में शुगर के स् था इंसोलिन खून में से ग्लूकोस को कोशिकाओं में ले जाता है। फिर यह कलेजे में Glycogen और Triglycerides के बढने को बढ़ावा देता है। खून में Glycogen फिर समान्य श्डर पर आ जाता है। जब खून में ग्लूकोस का स्तर कम होता है तब अगनाशे ग्लूकागोन छोड़ता है। ग्लूकागोन कलेजे में ग्लाइकोजन को ग्लूकोस में तोड़े जाने को बढ़ावा देता है। इससे खून में ग्लूकोस छूटता है। नतीजन खून में शुगर सामानिय स्तर पर आ जाता है। इस प्रकार इंसुलिन और ग्लूकागॉन एक दूसरे के पूरक हैं। इंसुलिन एक एनाबॉलिक हार्मोन के रूप में भी काम करता है। मतलब कि यह कोशिकाओं के विकास को बढ़ावा देता है। और उत्कों के भी यह हड्यों के बढ़ने और बनने में भी मदद करता है। इंसुलिन का एक और काम है शरीर में पोटैशियम के स्तर को बनाए रखना। इंसुलिन कोशिकाओं में पोटैशियम के घुसने को बढ़ावा देता है। पोटेशियम शरीर के लिए एक जरूरी खानिजपदार्थ है। यह मासपेशों के संकुचन में हरिदय के कामों में शामिल है और द्रव संतुलन भी करता है। इंसुलिन के ये लाबकारी काम तब दिखाई देते हैं जब यह सामानने सर पर मौजूद होता है। उपवास थिटी में स्वस्थ वेक्तियों में इंसुलिन 2 से 5 MIU ML के बीच होना चाहिए। MIU ML का मतलब है मिल्ली इंटरनेशनल यूनिट प्रती मिल्ली लीटर। खून में इंसुलिन का बड़ा हुआ स्थर बहुत सारी स्वास्थे समस्याएं पैदा करता है। इस पर एक अन्य टुटॉरियल में विस्तार से बताया गया है। इंसुलिन के स्तर को बनाए रखने के लिए इस टुटॉरियल में बताए गए कारकों को याद रखें. सामान्य दाइरे के भीतर स्तर को बनाए रखें. यह आपको एक स्वस्त शरीर बनाए रखने में मदद करेगा. अब यह टुटॉरियल यहीं समाप्त होता है. IIT Bombay से मैं Bella Tony आपसे विदा लेती हूँ. हमसे जुड़ने के लिए धन्यवाद. इंसुलिन रेजिस्टेंस के परिचे पर बने स्पोकन टुटॉरियल में आपका स्वागत है. इस टुटॉरियल में हम सीखेंगे इंसुलिन का कोशिकाओं की सामान्य प्रतिक्रिया पर असर. इंसुलिन रेजिस्टेंस होने पर इंसुलिन की प्रतिक्रिया में बदलाव. मदुमेह की पारंपरिक परिभाशा. मदुमेह का मूल कारण. चलिए शुरू करते हैं. हमारे शरीर को जीवित रहने और वृद्धी के लिए उरजा की जरूरत होती है. ग्लूकोस मनुशी के लिए उरजा का एक बहुत ही सुविधा जनक सरोत है. ग्लूकोस के अनेक अनु स्टार्च बनाते हैं. स्टार्च एक प्रकार का कारभो जो हमारे भोजन में पाया जाता है। कार्बोहाइडरेट वाले खादिपदार्थ भरपूर मात्रा में मिलते हैं और सस्ते होते हैं। इसलिए ऐसे खादिपदार्थों के जरिये से हम बहुत जादा ग्लूकोस का सेवन करते हैं। जो की एक प्रकार की चीनी है। बहुत जादा मीठा खाने से होने वाले खतरनाक नुकसान व्यापक रूप से जाने जाते हैं। खून में शुगर के स्तर का जादा और कम होने के खत्रे भी अच्छी तरह से जाने जाते हैं। अतहे आहार में मिलने वाले ग्लूकोस को हमारे शरीर को उर्जा या चर्बी में परि ग्लूकोस कस्तर 70 और 99 MgDL के बीच बनाए रखता है MgDL का मतलब मिलीग्राम प्रती डेसिलिटर है यह सीमा अगनाशे द्वारा उत्पादित इंसुलिन हार्मोन द्वारा बनाए रखी जाती है इंसुलिन को इसी श्रिंकला के एक अन्य टुटॉरियल में अच्छे से समझाया गया है जादा जानकारी के लिए कृप्या हमारी वेबसाइट देखें अगला मदुमेह की पारंपरिक परिभाशा को समझते है यह खून में ग्लूकोस के स्तर पर आधारित है खून में ग्लूकोस के स्तर को उपवास की स्थिती में खून के दो अलग-अलग जांचो पर की जाती है 126 मिलिग्राम प्रती डेसिलिटर या इससे भी उन्चास्तर मदुमेह के रूप में पहचाना जाता है पर खून में ग्लूकोस का उन्चास्तर बिमारी का एक लक्षन है यह अपने आप एक बिमारी नहीं है यह शरीर में कुछ गलत होने का परिनाम है यह मदुमे का मूल कारण नहीं है यह बिमारी और उसके इलाज की बहतर समझ नहीं देता मान लीजिए आपके खून की रिपोर्ट में ग्लूकोस का स्तर जादा है आप डॉक्टर से सला लेंगे आप खून में बड़े हुए ग्लूकोस के स्तर को अपनी समस्या बताएंगे डॉक्टर आपके खून में बड़े हुए ग्लूकोस के स्तर को कम करने के लिए दवा देंगे। यह दवा लक्षन का इलाज करती है पर इसके कारण का नहीं। चलिए समझते हैं कि मूल कारण क्या है और उसी के अनुसार मदुमेह को परिभाशिक करें। जादतर खाना जो हम खाते हैं वह शरीर में ग्लूकोस में बदल जाता है। यह ग्लूकोस हमारे खून में दाखिल हो जाता है। खून में से ग्लूकोस को उर्जा में बदलने के लिए कोशिकाओं में दाखिल होना पड़ता है। कोशिकाओं में जिलियां होती हैं जो ग्लूकोस जैसे अनुओं के आने जाने की अनुमती देते हैं। कोशिका में ग्लूकोस के दाखिल होने के लिए इंसुलिन के मदद की जरूरत होती है। इंसुलिन कोशिका जिलियों में मौजूद इंसुलिन रिसेप्टर्स पर बैठता है। यह एक श्रिंखला शुरू करता है जिसके परिनाम स्वरुप ग्लूकोस कोशिका में दाखिल होता है। इंसुलिन ना होने पर ग्लूकोस कोशिकाओं में दाखिल नहीं हो पाएगा। यह तब भी दाखिल नहीं होगा यदि इंसुलिन के संकेत पर कोशिकाओं सही प्रतिक्रिया नहीं देती हैं। यदि ग्लूकोस कोशिकाओं में दाखिल नहीं होता है तो शरीर को पूरी उर्ज नहीं मिलेगी ग्लूकोज खून में ही रहेगा यह खून में ग्लूकोज कि श्तरको बढ़ादेगा जिसे हम खून की रिपोर्ट में देख सकते हैं इसलिए मदुमेह का मूल गारण ग्लूकोज का कोशिकाओं में दाखिल ना हो पाना है अब इस मूल कारण के आधार पर तब होता है जब ग्लूकोस के प्रवेश की क्रियाविधी खराब हो। यह प्रभावी ढंग से और कुशलता से नहीं हो रहा हो। पारंपरिक परिभाशा में इंसुलिन ने कोई भूमिका नहीं निभाई पर इंसुलिन बहुत जरूरी है। खून में ग्लूकोस का स्तर 70 MgDL है। आपका उपवास इंसुलिन स्तर 5 यूनिट है। पर किसी वजह से यह ग्लूकोस को कोशिकाओं में धकेलने में सफल नहीं है। यह उपवास थिती में आपके खून में ग्लूकोस के स्तर को बढ़ा देगा 70 से 75 तक। अतहे ग्लूकोस क स्तर को 70 बनाए रखने के लिए 5 यूनिट इंसुलिन परियाप्त नहीं है। इसलिए अगनाशे 6 यूनिट इंसुलिन उत्पादित करेगा। यह कुछ समय के लिए कोशिकाओं में थोड़ा और ग्लूकोस डालेगा। खून में शुगर का स्तर 70 के सामान्य स्तर तक नीचे आएगा। पर ग्लूकोस के दाखिल होने की क्रियाविधी में अभी भी समस्या है। यह यहां से और भी खराब होता रहेगा। जल्द ही 6 यूनिट इंसुलिन ग्लूकोस के स्तर को 70 पर रखने के लिए परियाप्त नहीं होगी। अतह अगनाशे इंसुलिन की जादा यून स्रावित करता रहेगा। इस से ग्लूकोस का स्तर 70 पर बनाए रखने में सफल होगा। यह 80 तक बढ़ सकता है लेकिन यह अभी भी सही सीमा के भीतर रहेगा। कोशिका इंसुलिन की उपस्थिती के प्रती समवेधनशील नहीं है। इंसुलिन के असर पर विरोध और कोशि इंसुलिन रेजिस्टेंस की प्रती क्रिया में इंसुलिन का जादा यूनिट में उत्पादन करता है। यह ग्लूकोस के स्तर को सामानी रखने के लिए है। चुँकि इंसुलिन रेजिस्टेंस का इलाज नहीं किया है। इसलिए जादा से जादा इंसुलिन का उत्पादन होता है। जल्द ही इंसुलिन का उंचा स्तर भी ग्लूकोस के स्तर को सामानी बनाए रखने में सफल नहीं होता। आखिरकार खून में ग्लूकोस का स्तर 100 य 25 के पार जाता है इसको दूसरे प्रकार के मदुमेह के नाम से जाना जाता है यह ठीक नहीं है अब इस व्यक्ति में ग्लुकोस का उन्चास्तर और इंसुलिन का उन्चास्तर दोनु हैं इंसुलिन अगनाशे की बीटा कोशिकाओं से बनता है हर समय इंसुलिन का जादा उत्पादन इनका काम बढ़ा देता है मान लीजिए शरीर 5 की जगा 15 यूनिट बना रहा है ऐसा करने के लिए बीटा कोशिकाओं सामान्य से 3 गुना जादा मेहनत कर रहे हैं बीटा कोशिकाओं लंबे समय तक इतना काम नहीं कर सकते वे अंततह मर जाएंगे साथी इंसुलिन के उंचे स्तर से शरीर पर और भी कई बुरे असर पढ़ते हैं इसी श्रिंकला के एक अन्य टुटॉरियल में बड़े हुए स्तर के असर बताए गए हैं हालांकि शरीर में दूसरे प्रकार के मदुमेह का पता लगाने में कई साल लग जाते हैं उन वर्षों में हम इंसुलिन समवेदन शीलता में सुधार लाने के बारे में सोच सकते हैं आखिर में पहले और दूसरे प्रकार के मदुम्हे के बीच मुख्य अंतर देखते हैं। पहले प्रकार के मदुम्हे में शरीर बिलकुल भी इंसुलिन नहीं उत्पादित करता। बिना इंसुलिन के ग्लुकोज कोशिकाओं में दाखिल नहीं हो सकता। शरीर को पर्याप्त उर्जा नहीं मिलती, इंसुलिन को बाहरी रूप से टी के द्वारा दिया जाता है, इसलिए इस प्रकार के मधुमे को इंसुलिन पर निर्भर मधुमे कहा जाता है, जबकि दूसरे प्रकार के मधुमे में इंसुलिन के उत्पादन में कभी कमी नहीं आत इंसुलिन रेजिस्टेंस के कारण शरीर जरूरत जितना या जादा इंसुलिन उत्पादित करता है शरीर बीटा कोशिका से उत्पादित इंसुलिन का सही तरह से इस्तेमाल नहीं कर पाता है जब जादा काम करने वाली बीटा कोशिकाएं मर जाती हैं तो बाहरी इंसुलिन टी के लगाना जरूरी हो जाता है, तभी दूसरे प्रकार का मदुमेह, पहले प्रकार के मदुमेह में बदल जाता है, इसलिए हमें इंसुलिन रेजिस्टन्स को ठीक करना चाहिए, यह दूसरे प्रकार के मदुमेह का मूल कारण है, ग्लूकोस का उंचा स्तर, मदुमेह का ए एक लक्षन है इंसुलिन रेजिस्टन्स को ठीक करने के लिए जिंदगी जीने के तरीकों में बदलाव जरूरी है इंसुलिन समवेदन शीलता को कैसे सुधारें इसे अन्य टुटॉरियल में समझाया गया है अब यह टुटॉरियल यहीं समाप्त होता है आया एटी बॉम्ब के असर पर बने स्पोकन टुटॉरियल में आपका स्वागत है इस टुटॉरियल में हम सीखेंगे ज्यादा इंसुलिन होना क्यों बुरा है शरीर में जरूरत से ज्यादा इंसुलिन के हानिकारक असर अपने पिछले टुटॉरियल में हमने इंसुलिन और शरीर में इसके का के बारे में जाना था, इंसुलिन एक बहुत ही जरूरी हार्मोन है, यह खून में से ग्लूकोस को कोशिकाओं में ले जाने में मदद करता है, बार-बार प्रसंस्कृत खाना और कार्बोहाइडरेट से भरपूर खाना ठीक नहीं होता, इस वजह से हमारे खून में जादा ग् कोशिकाओं को इस ग्लूकोस की जरूरत नहीं हो, तो वे इंसुलिन की क्रिया होने नहीं देती हैं, ऐसा होने पर ग्लूकोस कोशिकाओं के अंदर नहीं जा पाता, इस क्रिया विधी को इंसुलिन रेजिस्टेंस कहा जाता है, इंसुलिन रेजिस्टेंस हाइपर इंसुलि की ओर ले जाता है ऐसी स्थिती में खून में इंसुलिन का स्तर लगातार बढ़ा हुआ रहता है शरीर इंसुलिन के प्रती पर्याप्त रूप से प्रत्रिक्रिया नहीं देता या इसका कुशलता पूर्वक इस्तेमाल नहीं करता है कोशिकाएं इंसुलिन के प्रती कम हो जाती हैं अब insulin resistance के अलग-अलग असर को देखते हैं कुछ असर का insulin से सीधा संबंध है insulin का बढ़ा हुँ अस्तर इन में से एक या एक से जादा बुरा असर पैदा कर सकता है उन में से एक है दूसरे प्रकार का मदुमें देखते हैं कि ये कैसे बढ़ता है insulin resistance के शुरुआत में खून में शुगर सामान्य रहता है insulin तब बढ़ता है जब कोशिकाएं glucose को कुशलता से इस्तिमाल नहीं कर पाती है एक बार जब insulin का स्तर बढ़ जाता है तब glucose जादा मात्रा में कोशिकाओं के अंदर धकेल दिया जाता है इस वजह से खून में glucose का स्तर सामान्य स्तर पर बना रहता है यदि खून में insulin के स्तर की जांच नहीं की जाती है तो यह चरण छूट सकता है क्योंकि खून में शुगर का स्तर अभी भी सही रहेगा कई सालों के बाद insulin resistance बढ़ जाता है insulin का बढ़ा हुआ स्तर भी अपना काम नहीं कर पाता है यह पर्याप्त मात्रा में glucose को कोशिकाओं में धकेलने में सफल नहीं होता तभी खून में glucose का स्तर बढ़ता है और दूसरे प्रकार के मदुमेह का पता चलता है insulin के बढ़े हुए स्तर से जुड़ी एक और बड़ी परिशानी मोटापा है insulin भूग का एक हार्मोन है जरूरत से जादा insulin जो इस्तेमाल ना हुआ हो वो दिमाग को संकेत भेजता है ये संकेत शरीर में glucose की आपूर्ती के लिए भेजे जाते हैं इस वज़े से भूग उतेजित होती है भले ही किसी व्यक्ति ने अभी अभी खाया हो फिर भी उसका शरीर जादा खाने के लिए तरसेगा इसका नतीजा है भूग और जरूरत से जादा खाने का लगातार चक्र बनना इसे एक उदाहरन से समझते हैं मान लीजे कि आप इस समय भूके नहीं हैं फिर कोई आपको कार्बो हाइडरेट से भरपूर खाना खाने का एक छोटा सा हिस्सा देता है जैसे कि बिसकुट, मिठाई वगेरा इसे खाने पर आपके खून में ग्लूकोस का स्तर और फिर आपके इंसुलिन का स्तर बढ़ जाएगा बढ़ा हुआ इंसुलिन का स्तर दिमाग को जादा खाने के लिए संकेत भेजेगा इसी वजह से हम में से बहुत से लोग कम खाना नहीं खापाते इंसुलिन रेजिस्टेंस और ज़ादा खाना खाने का निरंतर चक्र चलता रहता है इसका नतीजा मोटापा हो सकता है एक और तरीका है जिस से बड़े हुए इंसुलिन का स्तर मोटापे का कारण बन सकता है बड़े हुए इंसुलिन के स्तर के कारण शरीर उर्जा के लिए फैट को तोड़ने में असमर्थ होता है शरीर फैट को इस्तेमाल करने के बजाए उसको जमा करने में लगता है इंसुलिन लेप्टिन के संकेतों पर असर करके मोटापे का कारण बन सकता है लेप्टिन एक हार्मोन है जो दिमाग को संकेत देता है कि पेट भर चुका है इंसुलिन का बढ़ा हुआ स्तर लेप्टिन के संकेतों को पाधित कर सकता है यह खाने की लालसा और जादा खाना खाने का कारण बनता है इंसुलिन और मोटापे के बीच गहरे संबंद को एक अन्य टुटॉरियल में समझाया गया है सिरफ मोटाप्या ही इंसुलिन रेजिस्टेंस का सूचक नहीं है दुबले लोगों में इंसुलिन रेजिस्टेंस हो सकता है स्वचा के नीचे फैट जमने के बजाए वे इसे अपने अंगों के अंदर या उनके आसपास जमा करते हैं उनके कलेजे में जादा फैट हो सकता है जिसे फैटी लिवर की बिमारी के नाम से जाना जाता है जादा ग्लुकोस ट्राइग्लिसराइड्स में बदल जाता है और कलेजे में जमा हो जाता है बढ़े हुए इंसुलिन कस्तर फैट के तूटने को रोपता है, समय के साथ कलेजे में फैट जमा होता रहता है यह कलेजे की फैट को संभालने की शमता पर भोज डालता है, आखिरकार उस वेक्ति में फैटी लिवर नाम की स्थिती बढ़ जाती है बढ़े हुए इंसुलिन का स्तर रक्त चाप के खत्रे को भी बढ़ाता है, यह गुर्दे में सोडियम के फिर से सोखे जाने को उत्तेजित करके ऐसा करता है, इस वज़े से रक्त चाप बढ़ जाता है बड़े हुए इंसुलिन स्थर के साथ हरिदय रोग शुरू होने का भी खत्रा होता है यह अलग-अलग प्रक्रिया से होता है सबसे पहले रक्तवाहिकाओं की सूजन है दूसरा है लिपिड प्रोफाइल में बदलाव अगला प्लाक और खून के ठक्कों का बनना है हरिदय की रक्तवाहिकाओं पर जमे हुए फैट वाले पदार्थों को प्लाक कहते हैं इन चर्णों को अच्छे से समझते हैं लंबए समय तक खून में शुगर के बड़े हुए स्तर और बड़े हुए इंसुलिन के स्तर सूजन का कारण होता है हरिदय की रक्तवाहिकाओं की परत खराब हो जाती है इंसुलिन रेजिस्टन्स में नाइट्रिक ऑक्साइड के बनने में भी बाधा होती है फ्रुक्टोस जादा खाने से शरीर में यूरिक एसिड बढ़ सकता है फिर यूरिक एसिड शरीर में नाइट्रिक ऑक्साइड की उपलबता कम करता है नाइट्रिक ऑक्साइड रक्तवाहिकाओं को आराम देता है यदि यह पर्याप्त रूप से नहीं बनता है तो यह रक्तवाहिकाओं को सिकोड देगा यह खून के बहने में बाधा डालता है और सूजन को बढ़ाता है यह रक्तचाप भी बढ़ाता है दूसरा बड़े हुए इंसुलिन स्तर के कारण लिपिट प्रोफाइल पर प्रतिकूल असर पड़ता है VLDL और LDL के स्तरों में व्रिधी होती है यह लिपो प्रोटीन है जो खून में फैट और कलेस्ट्रॉल को ले जाते हैं बड़े हुए इंसुलिन स्तर पर बनने वाला LDL छोटा और ठोस होता है यह हृदय की रक्तवाहिकाओं के लिए खतरनाक है रक्तवाहिका में सूजन दिखने पर लिपो प्रोटीन इसे बंद करने के लिए आते हैं VLDL और छोटे ठोस LDL रक्तवाहिकाओं की दिवारों से जुड़ जाते हैं नतीजन प्लाक बनते हैं जो रक्तवाहिकाओं को सिकोड देते हैं खून ऑक्सीजन और पोशक तत्वों की आपूर्ती पर असर होता है कुछ प्लाक तूट सकते हैं और खून के ठक्के बन सकते हैं इस वजह से दिल का दौरा पढ़ सकता है या आघात भी बहुत से लोगों को अभी भी हृदे रोग के आहार संबंधी कारणों के बारे में गलत फहमिया है उन्हें लगता है कि ऐसा खाने में फैट और कलिस्ट्रॉल के कारण होता है असली वजह जादा कार्बोहाइडरेट का लेना है बहुत जादा चीनी और वनस पती तेलों से बने खाने की चीज़ें भी जिम्मेदार है वे शरीर में सूजन की शुरुआत करते हैं जबकि आहार में अच्छी गुणवत्ता वाला फैट सूजन कम करने में मदद करता है अच्छी गुणवत्ता वाले फैट के उदाहरन है नारियल का तेल, घी, मक्खन, मच्छली, मेवे इंसुलिन का बड़ा हुआ स्तर कोशिकाओं की भी तेजी से उम्र बढ़ाता है यह इनसान की उम्र को कम करता है ऐसे वेक्टियों में अल्जाइमर होने का खत्रा होता है अल्जाइमर दिमाग की एक बिमारी है जो यादाश्ट और मानसिक कारिप्रनाली पर असर करती है हम जानते हैं कि इंसुलिन एक एनबॉलिक हार्मोन है यह कोशिका को बनाता है और उनके खत्म होने को कम करता है लेकिन यदि इंसुलिन का स्थर जादा है तो यह कैंसर करने वाली कोशिकाओं के बढ़ने में मदद कर सकता है बड़े हुए इंसुलिन स्थर और थाइरोइड की बिमारी के बीच भी एक संबंध है बड़ा हुआ इंसुलिन का स्थर T4 से T3 के रुपांतरन को प्रभावित करता है इसका नतीजा हाइपो थाइरोइडिजम होता है इंसुलिन रेजिस्टेंस इंसुलिन और ग्लूकागॉन के संबंध पर असर करता है चलिए स्वस्थ वेक्तियों में इंसुलिन और ग्लूकागॉन के बीच का संबंध देखें जब खून में शुगर का स्तर जादा होता है तब अगनाशय इंसुलिन छोड़ता है यह कोशिकाओं को ग्लूकोज लेने में मदद करता है और खून में शुगर के स्तर को कम करता है। जब खून में शुगर का स्तर कम होता है तो अगनाशे से ग्लूकागॉन छोड़ा जाता है। ग्लाइकोजन को तोड़के खून में ग्लूकोज बनाने के लिए यह कलेजे पे काम करता है। ग्लूकागॉन शुगर के स्तर को बहुत कम होने से रोकता है। ऐसे ग्लूकागॉन और इंसुलिन एक दूसरे के पूरक की तरहा काम करते हैं। वे स्वस्थ लोगों के खून में शुगर के स्तर को सही दाइरे में संतुलित रखते हैं। इंसुलिन रेजिस्ट वाले लोगों में यह तालमेल बिगड़ जाता है। ऐसे लोगों में अगनाशे ग्लुकागॉन को छोड़ना बंद नहीं करता है। इस वज़े से ग्लाइकोजन में से और जादा ग्लुकोस छूटता है। इसलिए खून में शुगर का स्तर बढ़ जाता है। इनके अलावा इनसुलिन का बढ़ा हुआ स्तर दूसरी बिमारियों का कारण बनता है। जैसे कि फैटी लिवर, औस्टियो पोरोसिस, तनाव, गुर्दे का काम ना करना। जोडों में दर्थ और जकड़न भी हो सकती है। बाकी है आंखों की रक्तवाहिकाओं को नुकसान और मोतिया बि हैं और उन में जुन-जुनी महसूस होती है। बढ़े हुए इनसुलिन से पॉलिसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम भी होता है, जिसे PCOS के नाम से जाना जाता है। इनसुलिन के बढ़े हुए स्तर की वजह से पूरुष हार्मोन जादा बनता है। हार्मोन का असामान्य स्तर फॉलिकल्स को सही तरह से बढ़ने नहीं देता। ये परिपक्व होने और अंडे देने में असमर्थ होते हैं। इस वजह से ये अपरिपक्व फॉलिकल्स अंडा शेय में जमा हो जाते हैं। ये महिलाओं में अंडे निकलने और जनने की शक्ति पर असर करता है। बढ़े हुए इंसुलिन के स्तर के कुछ अन्य लक्षन भी हैं, जैसे बार-बार या लगातार भूक लगना, ठकान महसूस करना, उल्जन, सीने में जलन आदी, त्वचा की चिप्पी, गर्दन और बगलों में काले धब्बे भी एक कारण हैं। फेपड़े के काम करने में कमी और श्वास प्रणाली में बढ़ा हुआ इंफेक्शन अन्य उधाहरन हैं। इसलिए यह जरूरी है कि आप अपने इंसुलिन के स्तर को नियंतरण में रखें। स्वस्थ वेक्तियों में उपवास की स्थिती में इंसुलिन 2 से 5 MIU ML के बीच होना चाहिए। MIU ML का मतलब मिली इंटरनाशनल यूनिट्स पर मिली लीटर है। 5 MIU ML से उपर शरीर में इंसुलिन का बड़ा हुआ स्तर दर्शाता है। इस से स्वास्थ से जुड़ी एक या एक से ज़ादा तकलीफ हो सकती है। कोई भी जांच या दवा लेने से पहले कृप्या अपने डॉक्टर से सला ले। अब यह टुटॉरियल यहीं समाप्त होता है। IIT Bombay से मैं Bella Tony आपसे विदा लेती हूँ। हम से जुड़ने के लिए धन्यवाद। अब लेस्ट आपस्ट आपसे जापसे से जिए है। झाल झाल